दस्तों नमस्कार बहुत सारे प्रषन आप लोगों के आरे थे और एग प्रषन कॉमिली आरहा था वो था डेक सोना और प्रेइड़री शलॉन दोनों किया अंतर है क्या इन दोनों में भिंड़ताएं हैं या दोनों सैम हैं किस तरीके से ये काम करते हैं सारी बातें दोनों के अंतर की आज के इस वीडियो में करने वाला हूँ ताकि जितने भी practitioners हैं उनको किसी भी तरीके की कोई दिक्कत ना हूँ मैं ये वीडियो practitioners के लिए बना रहा हूँ Please, कोई भी पसुपालक अपने हिसाब से इलाज ना करें, हमेशा पसुचिकित्सक की मदद लेकर के ही इलाज करवाएं देखिए, अगर ये दोनों की पहले समानताओं की हम बात करें तो दोनों के उपर मैंने वीडियो बनाया थे, दोनों के वर्क जो है वो दोनों सैम है और दोनों के वीडियो जो है रफिक वाई डिस्किप्शन में डाल देना ताकि सब देख सके ठीक है तो ये दोनों में जो सैम है वो तो यह है कि दोनों ही स्ट्रोइट है और दोनों ही आपातकालिन दवा है दोनों ही इम्मुनिटी और दूद को कम करते हैं दोनों को ही इन इमर्जेंसी लगाया जाता है साधारन दिया इनका इस्तेमाल नहीं करवाया जाता है ये होगी कोमन ल बात हैं और इनके बादे में डेटेल एविडियो में है ये आप देख लेना लेकिन इन दोनों में भिन्नता क्या है दोनों में अंतर क्या है नंबर वन अगर मैं अंतर की बात करूं तो वो यह है कि il देक्जा मीक्स stemson जो है वो iv और im याणि मास में भी लगाया जा सकता है तो IV भी लगाया जा सकता है IV लगाया जाने की वज़े से इसको आप drip में भी लगवा सकते है ठीक है ना तो इसलिए इसकी importance बढ़ जाती है मास में भी लगाया जा सकता है तो drip में यारी IV भी लगाया जा सकता है जबकि अगर हम बात प्रेजिशनान की करें, तो ये जो है इस्ट्रोइट, ये इस्ट्रोइट सिर्फ और सिर्फ मास में लगता है, ये दोनों में लगता है, पहले बेनता तो ये होगी, वो तो इनॉर्मल है, वो आप सभी को पताए, लेकिन दूसरी चीज में चार ऐसी ज्यादा वर्क करता है, जनरल ही ज्यादा वर्क करता है, जनरल ही मतला पूरे सरीर पर वर्क करता है, ये पूरे सरीर पर वर्क करना होता है, उस समय, आलागि सरीर पर वर्क ये ही करता है, लेकिन बैटर रिजल्ट इसका मिलता है, यानि कभी भी माल लीजिए, किसी भी जा एक्षन दिलवाना होता है उस समय हम डेक्षा मितासोन का इस्तेमाल करवाते हैं उससे एक्षन जो है वो तुरंत मिल जाता है जनरली पूरी बोड़ी पर तुरंत एक्षन लाने के लिए इसका इस्तेमाल करवाया जाता है जबकि एक निश्चित जगे पर एक निश्चित थोड़ा बेस्ट साभित होता है तो यह आगे लोकल और जनरल की बात इसके अलबा अगर हम बात करें तो यह जो प्रेडिसलान है जहां पर कहीं गांट हुआ या जोड़ों में सुजन हुई या कहीं हाइग्रोमा हुआ या फिर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम होती है उसमें इसको लोकली यानि उस जगे भी लगवाया जा सकता है जबकि डेक्सा मेतासोन का उस जगे लगाने प्रॉब्लम है इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है किसी पर्टिकुलर जगे अगर प्रॉब्लम हो तो उसमें इस्तिमाल करवा सकता है लोकली उस जगे लगा करक पैरेंटरली जिसको बोलते हैं, अलग अलग जगे के अलग अलग नाम होते हैं, तो वो भी इस्तेमाल करवाए जाते है यह तीसरे नमबर का दोनों का अंतर है, इसके अलगा अगर मैं छोथे अंतर की बात करूँ तो वो भी बहुत ज़्यादा important देखी भायों ये जो चीजें है ना चोटी-चोटी चीजें जो कि जनरली हम YouTube पर लेते ही हैं लेकिन डीप से scientifically एक निश्चिद वे में हमारे online session में ली जाती है जो हर महीने की 21 तारिक से सुरू होता है इस महीने जो 20 तारिक आ रही है इससे भी शुरू हो रहा है एक महीने का life changing session है आप लेकर के देखिए आपकी life में किस तरीके से बदलाव होता है जो practitioners है उनके लिए पसोचिकर सक और practitioners जो है उनके लिए ये live session चलता है तो आप उसका इससा भी बन सकता है रामावत एनिमल एप पर चले जाएए वेट क्लास में जाकर के या वेट डिजीज में जाकर के और आप डेमो क्लासेज भी ले सकते हैं या जो भी आपकी कमजूरी है उसको दूर कर सकते हैं ये जो बात में चोथे नमबर की कर रहा था वो बात है फ्रेंड की देक्सा में ता सुन जो होता है न वो प्रेंडनी सलोन की बजाए कम से कम पांच से च्छे गुणा जादा परभावी होता है यानि इसका जो action है काम करने का डंग है कम करने का मतलब result जो है वो डेक्सा में ता सुन का इसकी बजाए पांच से च्छे गुणा ज्यादा है जनरली वर करता है लेकिन ये लोकली वर करता है वहाँ पर लोकल का राजा हो सकता है ये लेकिन जनरल का राजा ये है क्यों क्योंकि ये 5-6 गुणा ज्यादा तेजी से वर्क करता है ज्यादा अच्छा वर्क करता है तो दोनों में ये differentiation आप जान सकते हैं